वेल्कम बाक टू जागो लोहर जनाब अब जो हम डिसकाशन करने वाले हैं वो है स्पीकर सिंद्स अमली सराजबुरानी की गिरिफतारी के हवाले से और नाइब ने इनको गिरिफतार किया है आम दन से जायत असासों का मौमला है तफसिलात हमारे जो रिपोर्टर है राहील स जो कैम्पी है पीपल्स पार्टी की जानब से और उनको वेल्कम करेंगे थांक्यू सो मुझ करें राहील सबसे पहले तो इस केस के हवाले से थोड़ी सी डीटिल्स बताएं फिर हम मेडम का मौक अप भी लिए लिए जिसना नाइब के तकी जो एक्तिसाब का सिस्था जारी जो भी असासाजाद के तफसिलाथ वो फराम करें ताकसम पर लिखा जा सके कि आप जा से जारी आजा जाए आप जाए बनाएं बनाएं रहाएं लिए जराय कौन से आजाए जिए जब इनसे भी मांगे गई तो यह मुतमीन नहीं कर सके अटिम को विए उनके बार में कहां जाएदा फ्रांसफर की गए थी, इस सबस्दिंग नायब है कि नायब किन एक यह और सुन्हेज परेकश अम्राम करें किन ता कि भी में ज हम आप आप सबस्की आपके अपने से आप से जो भी तफसिलात नैप के पास आई हैं उनकी जैदात के अवाले से जो एसी सी पी का रिकॉर्ट था भी ने ले लिया ताके पता लगजे के नाम पर इनके खानदान के नाम पर कौन कौन से कंप्पनी जो है और अग्जिस्ट का रही है और उनका जो कैपिटल है हुजम जो है वो लीगल नहीं है उनके जो आम देन आपने ले लेगल नहीं अब देखना है कि अजिसना नेप डिग आप रिख लेगारत कर रहा हैं वहां से मज़ीद जिस्मानी रिमान पेश करें रिया कि किस बुनियाद पर उनके इनको घृपतार कि बड़े बड़ी थी तीन लिए कर आप प्रेस कानफरंस देखा जिसाईड़ारी देखा अप्रिपस पर्फ़ालटी के जाने जड़ा अगि तो यह एक कल्चर बन चुक आप जब भी किसी सियासिटान को गिफटार करते हैं तो यह एक अगर अगर आप पंजाब में देखें तो पंजाब में भी जब शिबाज तो यह में कल्चर नजर आया है अलीम खान को ग्रिफदार किया गया लेकिन क्योंकि हुए उन्हें अधिजाज के तो नहीं आया लेकिन अधिजारी यह जैक्री के लिए लोग इनके सामने पेश हुए अधिसाब अधालत जाते रहे तो यह कल्चर बंगे कि जैसे को तो यह मत्मीन कर सकता स्वालों के जवाब आद नहीं दे सका आपने बंग स्टेटमेंट नहीं दे सका तो उसके बाद नए नियुक रखो दो प्रश्चर आपकर अगर इतने बड़े लोगों को ग्रिफदार करने के बाद भी अगर अगर अब कुछ साबित नहीं कर सके तो कि हम चलते हैं, फ्रोवक निसका करने थे खान हुं को स कि अपिको पर हुँ तो काम है, आह भू है कोई लिए को यहां को आपको तो क्मूर कर सकैंë अब देखी के अर्पों खरते रूपय कि अर्पों क कि अरया जो रूप हैं प्यांक्तया ही利 प्रफिन का रहा है और आगर आप उसको गिफ्तार करते हैं तो जम्हूरियत खत्रे में है या नहीं है मैं बिल्कुल आपकी महरबानी आपने एक तो मैं सबसे पहले आपका शुक्रिया दा करूँगी कि आपने भाई से बहुत इन्होंने लंबी गुफ्तगू की इखतलाफ करूँगी कि जमूरियत क्यूं हमारे मुलक में सिर्फ सियासतदानों को ही करप्ट कहा गया है जमूरियत कैसे खत्रे में नहीं है हमारी पीपल्स पार्टी हमेशा से हमें ही कोर्ट में लाया गया हमें ही कटहरे में खड़ा किया गया आप देखें कि जनाब आसिफ अली जर्दारी साहब पर 11 साल केस चले और वो केस क्या था वो बी-एम-डव्यू केस था जिसमें एक गाड़ी अगर अगर वो नॉन कस्टम पेड़ भी है आप गाड़ी को बंद कर देते हैं लेकिन उसी केस में जनाब आसिफ अली जर्दारी साहब को 11 साल तक उनकी बेल नहीं ली गई उसके बाद आप देखें कि ये विक्टमाइजेशन हमेशा सिर्फ स्यासदानों की क्यों हो रही है क्या अर्बों-खर्बों की जायदादें वो जो हमारे असल ताकतवर लोग बैठे हैं जिनके हाथ में सारा सिस्टम है कि अनकी अरबों खर्मों की जायदादें नहीं नैब की जुरत है तो किसी एक को नोटिस कर दे किसी इस्टाबलिश्मेंट के बंदे को नोटिस कर दे उनको तो आज तक नोटीस नहीं हुआ। नोटे सिर्व स्यासदानों को पब्लिक मेंडेट दे कर इस मकाम पर लाती है और इमान जारी सब्सक्राइगी आपके मुल्क के बजट का 80% कहां जाता है जिसका आप आज तक हमारे मुल्क में किसी की जुरत नहीं है कि वो नाम ले ठीक है बागी है आपका 20% 20% आता है आपका सियासदानों के हाथ में कहें आपकी पार्लिमेंट के हाथ में कहें वो तक्सीम होता है आप उस 20% के पीछे तो लगे हुए है वो 80% का तो किसी की जुरत नहीं है नाम ले ले की नैब भी अगर नैब को बनाया किसने है एक जर्नल ने परवेज मुशरफ के दौर में नैब क चल रहा है नैब सारे ही पॉलिटीशन को सा वो जमातें जो लोगों की जमातें जो अवाम की जमातें जो अवाम से वोट लेके लोग आते हैं आप उनके पीछे तो पाड़ जाते हैं आप चादर चार दिवारी का तक्दूस का हमाल कर देते हैं ठीक है आगा आप कह रही है करते हैं हमें नहीं पता हमारा टैक्स कान जाता है पीपल्स पार्टी हमेशा कोर्ट में जाके पीपल्स पार्टी ने केसे लड़े हैं हमेशा कानून के सामने खड़ी होके कानून अपना जो कानूनी राइट है वही इस्तमाल किया है अब भी हम यह नहीं कहते हैं कि आप अहत साब ना करें जो आज कल हो रहा है कि किसी एक जमार अब सिंध हकोमत को डीरेल करने के हवाले से बहुत ज्यादा प्रेशर आया है वो प्रेशर कभी किस नौईयत का कभी किस नौईयत का आप की आप पीटी आई का एक जली अदारा बने हुए हैं इस हवाले से कि आप जो काम क अब पहुंच जाता है वाकिए वो बड़े बड़े नाम उठाने के लिए तो इसी बात पर हमारा इतराज है कि आप एहतसाब करें आप सब का एहतसाब करें यही चीज जो बार-बार डिसकास हो रही है जो मैं कह रही हूँ कि अगर आपका आप एक जैली इदारा बने हुए है तो यह एक तासूर खतम करने के लिए भी अलीम खान की गिरफतारी हो सकती है एक और तासूर भी है कि अलीम खान को नैब ने इसलिए गिरफतार किये कि नैब का जो एहतसाब है वही नैब अब सिंध हरकूमत के हवाले से आप एक स्पीकर साब को उठा लेते हैं इसको पूरी पार्लिमेंट पर आपने अटेक किया है गवर्नर राज के हवाले से सिंध हरकूमत पे बहुत जादा प्रेशर औरेडी भी है यह भी बार-बार कहा जा रहा है कि सिंध पे गवर्नर राज लगाने की कोशिश की जा रही है लेकिन वो उनके लिए इतना आसान नहीं है पीचे आई की गवर्मेंट के लिए इसलिए वो मुक्तलिफ तरह के रास्ते इस्तमाल करें और चादर-चार दिवारी का तकद्द्स पामाल करना नोटिस बत्से अलिए मेरे बत्सका नहीं है के श्रआने की में सबस्तमान नहीं हमाण का नहीं प्रिवेज मशरफ के दाहर में बनाया गया था था करा बात बता रहा हैं कि आप लोगों को खुद देखना है कि अपने बावरफुल आपने के Пषब कातना चाहते हैं ठाऊना चाहते हैं अब आप देखें जर्दारी सामने तीवी पे बैठ गा किसके जुरत है मुझे तलब कर ले मुझे यह पता है जब आप कानून की पासदारी की बात करते हैं तो पिर जो भी तलब करें अगर आप साफ हैं तो आप जाके पना केस लड़ लें दालतों में मैं समझतों के नहीं अगरत किया लेकिन आप कानून की पासदारी करें आप जाएं आपने आपको बेगुना साबित करें इसमें मैडम कभी स्टांस लें जो मनी लॉंडिंगा केस अल्रा मिला उसमें अकॉंट जो निकले हैं जहां से बिल पेड होते हैं जहां से आयान अली की नियुक्तार को बेठार यह भी स्टांस रहा है कि इदारा खुदमुछतार होना चाहिए लेकिन आपके सुप्रीम कोड़ ने आपके चीफ जसिस आफ पाकिस्तान ने कोर्ट में बैठके अपने डिसीयन में नैब से कहा है कि आप अपने अख्तियारात से तजावज कर रहे हैं इसके सुप्रीम कोर्ट से वो आगे बैथा हुआ है नोटीस पे मेरी बात सुनें नोटीस पे मैं लॉयर हूँ मैं प्रैक्टिशनल लॉयर हूँ इसलिए मैं हमेशा से यह स्टांस रहा है कि नैब अपने अख्तियारात से तजावज करता है इसके लॉज में तबदीली करने की ज़रता है बहुत अफसोस के साथ मैं यहां कहूंगी कि नवाज शरीफ या उनको शायद वो यह समझते थे कि हम हमेशा से इक्तदार में रहेंगे शायद वह समझते थे कि हमेशा सिर्फ एक्तिमाईस पीपल्स तब इन वहां ही इस दिए उस लिवक उस वक्रफ वह साथ नहीं बैठे पीपल्स पार्टी के वरना पीपल्स पार्ट्टी उस वही चीजें अब सामने आ रहे हैं तो आपके दोर में भी लिभा उस तरह से कि वी ये बाई अफसोस के साथ हमारे मिल्क में जो चल रहा है जिनके हाथ में सब कुछ है अब वो खुल के सामने अवाम्त पीजन आए है अब पर्लिम gefूंचते हैं आप अवाम के खिलाफे जंग लड रहे है वो कभी नवाज शरीf कि कि रफ़तारी है कभी शेयबाद शरीफ की कि रफ़तारी है जनराल आसे फ़ल जर्दारी साब की को धंकियां दी जा रही है मैं आप सवार करनूं के ओमाम मैं लिए इस ले नहीं देते हैं कि आप अपनी अर्फ करती है अवाम का सुन आए पाक्सान परनाने हैं चैस पीकर पंजाब इसेंबली है उनको इमरान खान कल को क्या कहता था सबसे पहले सेन्स इसम्ब्ली का स्पीकर उठाया जाता है साबएक प्राइम मिनिस्टर जो के दो बारे जुके उसके पहले आपका सीनर वजीराला उठाया जाता है उसके बाद आपका सीनर वजीर हुए अगुवेंगें बात यह कि उनका तालुक पार्टी से उनफॉर्चुनेट दी एक वजीर आजम भी गुजरे है जेल में थे वो रहा हुए नो दिन अखबार में था मैं उनका इंट्रिव्यू करने गया तो कहते हैं इतने राहिल हलात खराब है कि मैंने घड़ियां बेज के बच्चों की फीस सबसे बड़ी हमारी बदनसीबी यही है कि हमारे मीडिया ने हमेशा से यह रोल जब मीडिया शायद वो अभी उस स्टेज पे नहीं था सब सीख रहे थे मीडिया ने भी बहुत अफसोसना कि यह रोल प्ले किया कि पॉलिटीशन्स को आपने हमेशा विक्तिमाए से लिए मैडम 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 पॉलिटीशन्स को उठाया भी बाते वीडिया ने है आप सो आमिर बने हैं जो आप इसकाराओ करना ने हैं जिए जिए पैसे बनाए हैं जारे कि आप अपने अक्तियारात से तजावज कर रहे हैं और उसके बावजूर तजावज आ आमेर हैं आप वकील है आपने एक कानून बनाया एका प्रफी जा उच देने कानून बनाया आप इसका पास किया लिए तो या टॉचे समझ में आती है अब जब आमने इस समी नोभी बाउस में चैने मैंडम आप जड़ा हुआ है अगर वो इक्तियाराद मुझे मिलते हैं मुझे section 31 कहता है कि मैं तीसे नोटिस पर कोई शक्स ना पेशो में उसे ग्रिफतार कर सकता हूं तो मैं अपने इक्तियाराद में कहां तेजावसकार हूं जिए कुछे काँ है पञेशावस के पंजाब के इसलिए करेंगे क्यूंकि हमारा जो बेसिकली ताफिड्स पार्टी को सबस्य सब्सक्राइब फिर नहीं जाएगी अगर इसी तरह से हमारे खिलाफ यह सारा जोन लगा रहा तो एहतज़ाज पीपल्स पार्टी से ज्यादा कोई जमात नहीं कर सकती ये और अगर अगर जरकों पैसी अप्जाब में आपको लगदे है कि नी स्ट्रॉंक है कि अप अ में टेजाज रिकॉर्ड कर आएंगे तो इतना اंपakt आएगा वक्ते पंजाब में जो पीपल्स पार्टी का वरकर है जो जियाला है वो वहीं खड़ा है जहां वो बीबी के दोर में था बलके मैं आपको बताओं कि मैंने वहां से एने का अलेक्शन लड़ा है इतना ज्यादा पूर जोश कैम्पेंड के दोरान और अलेक्शन डे पे भी इवन ये तो अलेक्शन फिर जो कुछ हुआ वो पूरे पाकिस्तान को पता है कि अलेक्शन कैसे रिजर्ट्स तबदील किये गए इतना ज्यादा पूर जोश शायद आप जो बीबी के बेटे के लिए जनाब चेर्मेन बिलावल भुटो जरदारी साहब की महबत में लोग निकले हैं वो इससे पहले नहीं निकले थे अब भी जब जनाब बिलावल भुटो जरदारी साहब कॉल देंगे तो आप देखिएगा के पूरा पंजाब बाहर होगा और नवास और जो नून लीग है और पीपल्स पार्टी के मिजाज में फर्क है अच्छा आप बा उसी तरह से लेके चल रहे हैं वो बीबी का खून है बीबी की तरबियत और वो जब हम उनसे मिलते हैं तो यकीन करें इवन उनका जो बोलने का तरीका भी है वो भी बिलकुल लहजा भी वो भी बिलकुल बीबी जैसा है और बीबी की ही आवाज है और वो बीबी के बेटे ह वो वैसे ही उसको लेकर चल रहे हैं और पीपल्स पार्ट्य का जयाला भी उनसे उतनी ही शभी on का से किए पब्लिक को दे रहे हैं, पब्लिक के लिए दे रहे हैं, अपने मुल्क के लिए दे रहे हैं, वो कहां जा रहा है, लेकिन इतसाब का अमल डेफिनेटली होना चाहिए, हर बराबरी की सता पर होना चाहिए, ताके इन स्यासितदानों के गिले शिक्वे भी दूर हो जाएं के इ साथ सिर्फ हमारा और ब्रेक लेंगे, ब्रेक के बाद हाजर होंगे, हमें और भी मेमान जोइन करने वाले हैं, आप देखते रहें, जागो लहार्ट